आइए अब हम आगे देखते हैं कि जीवन बीमा के उद्देश्य क्या हैं। देखिए बच्चों, अभी तक जो मैं जीवन बीमा को आपको समझाते आ रही हूँ, या एक स्टेटमेंट भी मैंने आपको जैसे कि बताया था पहले कि जीवन बीमा में सुरक्षा और विनियोग दोनों तत्व विद्यमान रहते हैं। तो जो ये दोनों तत्व हैं, यही जीवन बीमा के दो उद्देश्य हैं। इन दोनों तत्वों को आइए हम एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह ये जीवन बीमा के उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है सुरक्षा। अगर सुरक्षा को हम देखें तो इसमें क्या होता है, जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं उनकी प्रायोरिटी यही होती है कि वो अपने कस्टमर्स को क्या करें, सुरक्षा दें, या जिनका उन्होंने बीमा किया है उनको वो सुरक्षा प्रदान करें। अब ये सुरक्षा कैसे प्रदान करेंगे? इन केस जो उनका बीमाधारी है अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उस मृत्यु के बाद जो उनके पीछे उनके फैमिली मेम्बर्स, परिवार के लोग रह जाते हैं, उनको फाइनेंशियली किस तरीके से मदद की जाए, किस तरीके से उनको उनके जीवन को चलाने के लिए पूंजी दी जाए या अर्थ दिया जाए या धन दिया जाए, ये सारी चीज़ें जब बीमा तैयार होता है या बीमा का कॉन्ट्रैक्ट बनता है उसमें निश्चित किया जाता है। और इसी कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत या इसी कॉन्ट्रैक्ट को फॉलो करते हुए ही क्या होता है कि बीमाधारी के मृत्यु के बाद उसके परिवारजनों की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसकी हो जाती है, बीमा कंपनी की हो जाती है, जैसे कि उस अनुबंध में लिखा हुआ है। अगर इसके दूसरे उद्देश्य की बात करें जिसे हम विनियोग कह रहे हैं, तो यह एक बहुत अच्छा विनियोग का साधन भी है, क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है, जब भी कोई व्यक्ति अपना बीमा कराता है तो वह अपने दैनिक खर्चों में से एक छोटी मात्रा जिसे वह बीमा के लिए प्रीमियम के रूप में जमा करना चाहता है वह उसको बचत करता है। ऐसे हो सकता है अपने दैनिक जीवन में उसने वो बचत न की हो, अब चूंकि बीमा कराया है इस वजह से उसे वो छोटी रकम अलग से निकाल के रखनी पड़ रही है क्योंकि उसे प्रीमियम पे करना है। अब जैसे जैसे वो प्रीमियम पे करते जाता है वह उस जीवन बीमा जो उसने ले रखा है उसके सारे प्रीमियम्स भरते जाता है। इसके बाद क्या होता है, इस स्थिति में उस बीमाधारी की यदि मृत्यु नहीं हुई है, विनियोग की बात हम कर रहे हैं क्योंकि, तो जैसे ही वह जीवन बीमा जो है मैच्योरिटी पीरियड में आता है या मैच्योर हो जाता है तो वहाँ पे क्या होता है, जो बीमा की रकम होती है और साथ-साथ जो बोनस होता है वो वापस किसको मिल जाता है, बीमाधारी को। तो यही होता है उसका दूसरा उद्देश्य, विनियोग। अब जीवन बीमा के दो उद्देश्य जान लिए हमने, सुरक्षा एवं विनियोग। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जीवन बीमा के सिद्धांत क्या हैं। जीवन बीमा के बच्चों दो सिद्धांत हैं, जैसे कि हमने बीमा के सिद्धांतों में पढ़ा, तो वैसे ही इसमें भी दो सिद्धांत हैं। पहला है परम सद्विश्वास का सिद्धांत और दूसरा है बीमा योग हित का सिद्धांत। आइए इनको जानने की कोशिश करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। पहला जो हम देख रहे हैं परम सद्विश्वास का सिद्धांत, इसके अनुसार क्या होना चाहिए, जो बीमाधारी है और बीमा करता है उनके बीच में एक ट्रस्ट का बॉन्ड या बंध होना चाहिए। उनके बीच में जो भी बातें होंगी बीमा से रिलेटेड, जितने भी आवश्यक सूचनाएँ एक बीमाधारी को बीमाकर्ता को देनी चाहिए, वो सारी सूचनाएँ बिना रुके बिना डरे उसे दे देनी चाहिए जीवन बीमा कराते समय। साथ ही साथ अगर बीमा कंपनी ने जो कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया है as per the policy of जीमा जीवन बीमा, जो भी उन्होंने नॉर्म्स डाले हैं, रूल्स डाले हैं, जो बिंदु उसमें डाले हैं, वो सारे बिंदुओं की जानकारी भी किन्हें देनी चाहिए, उन्हें बीमाधारी को देनी चाहिए कि किस सिचुएशन में ये बीमा कितना फंड पे करेगा, किस सिचुएशन में ये बीमा वॉइड हो जाएगा अगर होता है तो, और किस सिचुएशन में आपको कितना पैसा मिलेगा, वो सारी चीज़ें एकदम क्लियर होनी चाहिए। मतलब दोनों पार्टी, बीमाधारी भी और बीमाकर्ता भी, दोनों पार्टी एक दूसरे के साथ फेयर गेम खेलेंगी, कोई भी किसी के ट्रस्ट को ब्रेक नहीं करेगा। जो दूसरी बात हम कर रहे हैं या दूसरे सिद्धांत को हम देख रहे हैं वो है बीमा योग हित का सिद्धांत। अब इसमें क्या होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये सिद्धांत तभी कार्य करता है जब उस बीमाधारी का जिस पर बीमा किया गया है उसकी सुरक्षा से उसको क्या हो, लाभ हो, और अगर उसको कुछ होता है तो उससे उसको हानि हो। इस स्थिति में ये बीमा योग्य हित का सिद्धांत काम आता है। इस सिद्धांत में अगर हम देखें तो किस तरह के हम आ, मेल देख सकते हैं बीमा के लिए, वो कुछ इस प्रकार हैं। यदि हम देखें कि प्रत्येक व्यक्ति का अपने जीवन में कितना इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि यदि उसकी मृत्यु हो जाएगी तो उसके बाद उसके जो परिवार वाले हैं उनको कौन सपोर्ट करेगा, तो इस केस में भी जीवन बीमा लगेगा। अगर पति का जो है वो पत्नी के जीवन में और साथ ही साथ पत्नी का पति के जीवन में, यदि कोई माता-पिता यह चाहते हैं कि उनके जाने के बाद जो है उनके पुत्र को कुछ धन मिले, तो इस स्थिति में वो भी बीमा करा सकते हैं। और यदि कोई एकल पुत्र है, मतलब माता पिता का कोई एक ही पुत्र है और वो चाहता है कि इन केस अगर कभी ऐसा सिचुएशन क्रिएट होता है कि उसकी मृत्यु हो जाती है और उसकी माता पिता की सेवा करने के लिए कोई नहीं रह जाता, और तो इस सिचुएशन को फेस करने के लिए वो क्या कराएगा, अपना जीवन बीमा कराएगा, ताकि उसके जाने के बाद उसके माता-पिता जो है वो जो है धन के लिए परेशान ना हो, उनकी आर्थिक स्थिति खराब ना हो। ये बीमा कंपनी बीमा की रकम उनको सौंप दे और जिससे कि उनकी जीविका धीरे-धीरे आराम से चलती रहे। तो इन कुछ सिचुएशंस में ऐसा होता है कि जीवन बीमा का जो ये सिद्धांत है कि बीमा योग्य हित का सिद्धांत, वो काम आता है। आइए अब हम बात करते हैं जीवन बीमा पत्रों के प्रकार के बारे में, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं types of life insurance policy. अब types of life insurance policy को जो है अगर हम समझें तो पहला प्रकार इसका कहता है कि आजीवन बीमा पत्र, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं होल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो बीमाधारी है वो उसका जो जीवन पर्यंत जो होता है उसका बीमा होता है और साथ ही साथ इसके प्रीमियम की रकम भी बहुत कम होती है। लेकिन इसमें जो बीमा की रकम मिलती है परिवार वालों को, वह बीमाधारी के मृत्यु के पश्चात ही मिलेगी, जैसा कि अभी तक मैंने आपसे चर्चा की है। अगर हम इसके डिवीज़न को देखें तो इस पहले प्रकार को भी तीन भागों में बांटा गया है। पहला कहता है सीमित प्रीमियम वाला आजीवन बीमा पत्र। इसमें क्या होता है कि जब ये जीवन बीमा कराया जाता है, ये भी आजीवन बीमा पत्र होता है। इसमें कुछ निश्चित अवधि के लिए प्रीमियम की अमाउंट को तय कर दिया जाता है। उस निश्चित अवधि में यदि सारे प्रीमियम पे हो जाते हैं तो उसके बाद उस बीमाधारी को किसी भी प्रकार का प्रीमियम पे नहीं करना पड़ता। लेकिन बीमा की जो रकम है वह हो, क्या कब होती है, जब उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, यानी बीमाधारी की, तभी उसके परिवार को मिलती है। उसी प्रकार हम दूसरा देखें साधारण आजीवन बीमा पत्र। इसके अंतर्गत क्या होता है, ये भी एक आजीवन बीमा पत्र है। इसमें जो प्रीमियम की मात्रा होती है वो थोड़ी सी कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है पहले वाले से, और इसमें भी जो बीमे की रकम है वो बीमाधारी के मृत्यु के बाद ही उसके परिवार को दी जाती है।
हम सी देखते हैं, इसके बाद जो इसका क्लासिफिकेशन है वो कहता है कि एक प्रीमियम वाला आजीवन बीमा पत्र, whole life policy of single premium. जैसे कि ये वाक्य एकदम स्पष्ट कह रहा है कि इस आजीवन बीमा पत्र के अनुसार जो प्रीमियम है वो एक मुश्त बीमा जब शुरू होता है तभी वो प्रीमियम को पे करना पड़ता है और ये एक ही बार में पूरी रकम पे करनी पड़ेगी। तो जैसे कि हम देख रहे हैं, जब प्रीमियम की जो रकम है वो हम एक ही बार में पे करेंगे तो ये बहुत ही साफ हमें समझ में आ रहा है कि जो प्रीमियम का अमाउंट होगा वो बड़ा होगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि एक प्रीमियम वाला आजीवन बीमा पत्र जो ऊपर के दो हमने देखे प्रकार, उनसे कंपैरेटिवली उसका जो अमाउंट होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है। अब हम देखते हैं कि इसके बाद जो सेकंड क्लासिफिकेशन है वो आता है बंदोबस्ती बीमा पत्र यानी एंडोमेंट इंश्योरेंस पॉलिसी। ये जो है ये बहुत ही प्रचलित रूप है बीमा कंपनी का या इंश्योरेंस पॉलिसी करने का। अगर हम इसकी क्लासिफिकेशंस को देखें तो पहला जो आता है वो कहता है साधारण बंदोबस्ती जीवन बीमा पत्र, ऑर्डिनरी एंडोमेंट लाइफ पॉलिसी। इसमें क्या होता है कि एक निश्चित अवधि तक प्रीमियम को पे करना रहता है और क्या होता है कि इसके अंतर्गत यदि व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसके परिवार वालों को वो धन मिल जाता है। इसके बाद आता है संयुक्त जीवन बीमा पत्र। संयुक्त जीवन बीमा पत्र में जिसे हम जॉइंट लाइफ पॉलिसी कहते हैं, इसके अंतर्गत क्या होता है, दो लोग कम से कम होना चाहिए जिनका पॉलिसी एक साथ होगा। ठीक है, ये पति पत्नी भी हो सकते हैं, किसी कंपनी के या आ, किसी एंटरप्राइज के दो पार्टनर्स भी हो सकते हैं। तो इस स्थिति में क्या होता है कि अगर एक पार्टनर की मृत्यु हो जाती है तो दूसरा पार्टनर है उसके ऊपर ये लाइबिलिटी इतनी ज़्यादा नहीं रहती, क्योंकि उसकी मृत्यु के बाद जो भी इंश्योरेंस की रकम मिलती है वो उसको मदद करती है कि जो पहले पार्टनर है उसके घर वालों को उसका हिस्सा देने में मदद करे, साथ ही साथ फंड उसको धीरे-धीरे देने में मदद करे। तो यहाँ पे जॉइंट लाइफ पॉलिसी काम आती है। फिर हम बात करते हैं वार्षिकी जीवन बीमा पत्र की, यानी एन्युटी लाइफ पॉलिसी। इसके अंतर्गत क्या होता है कि ये इस प्रकार के जीवन बीमा पत्र होते हैं जो कि देखा जाए तो एक प्रकार के पेंशन प्लान की तरीके से काम करते हैं, है ना, कि इसमें जो प्रीमियम भरे जाते हैं अकॉर्डिंग टू कॉन्ट्रैक्ट भरे जाते हैं, लेकिन ये जो बीमा होते हैं वो किसी के मृत्यु के पश्चात बीमा की रकम नहीं देते। अपितु क्या होता है, वो जब ड्यूरेशन पूरा हो जाता है तो वृद्धावस्था में जैसे हम जानते हैं कि वृद्ध लोगों को पैसों की हर समय आवश्यकता होती है, हर व्यक्ति को हर समय आवश्यकता है, लेकिन वृद्धावस्था के बाद में, वृद्धावस्था में क्या होता है, इंसान रिटायर हो जाता है तो वहाँ उनका इनकम जो जनरेशन होता है वो कम हो जाता है। तो इस स्थिति में ये जो बीमा होती है, अगर उन लोगों ने करा रखा है तो ये बीमा उनको मदद करता है, फाइनेंशियल हेल्प करता है। आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अगला क्लासिफिकेशन, वो कहता है अवधि जीवन बीमा पत्र। इसे इंग्लिश में हम कहते हैं टर्म लाइफ पॉलिसी। इसके अंतर्गत क्या होता है कि ये जो बीमा पत्र है एक निश्चित अवधि का होता है, एक निश्चित अवधि तक ही इसमें प्रीमियम भरा जाता है। अगर उस निश्चित अवधि के अंतर्गत बीमाधारी की मृत्यु हो जाती है तो क्या होता है, उस बीमाधारी के जो परिवार के लोग हैं या परिवारजन हैं उनको क्या मिलता है, उस बीमे की रकम को सौंप दिया जाता है। इन केस अगर इस ड्यूरेशन में उसकी मृत्यु नहीं होती है या ये प्लान समाप्त होते तक टर्म पॉलिसी का उसकी मृत्यु नहीं होती है, तो ये जो बीमा है वो वहीं पे समाप्त हो जाता है। मतलब इस सिचुएशन में अगर आप देखें तो यहाँ पर सुरक्षा का तत्व पाया जाता है, विनियोग का तत्व नहीं पाया जाता। और कंपैरेटिवली ये जो पॉलिसी होती है वो सस्ती होती है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अवधि जीवन बीमा पत्र को भी जाना। फिर बात आती है सामूहिक जीवन बीमा पत्र या वर्ग बीमा पत्र। इसमें क्या होता है कि अगर एक फैक्ट्री में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं तो उस फैक्ट्री का जो नियोजक है वो क्या करेगा, जो एक लेवल के लोग हैं, मतलब एक तरह के अधिकारी हैं, जो एक लेवल के लोग हैं, उनका क्या करेगा, सबका इंश्योरेंस कराएगा। और ये बीमा किसके किसके बीच होगा, वो नियोजक के बीच होगा और बीमा कंपनी के बीच होगा। फिर आती है बात बहुउद्देशीय जीवन बीमा पत्र की, यानी मल्टीपर्पज़ लाइफ पॉलिसी। इसमें बहुत से अलग-अलग तरीके के बीमा इंक्लूडेड होते हैं, जैसे कि यदि व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उस व्यक्ति के परिवार में क्या हो रहा है, उनके बच्चों का शिक्षण करना, उनके बच्चों की शादियां कराना, और भी कोई समस्या आती है तो उनके लिए फ़ंड देना। तो मतलब इसमें जो फंड जाता है वो ब्रेक हो हो करके बीमा कंपनी के द्वारा बीमाधारी के परिवार वालों को दिया जाता है।
अगर हम शिक्षण बीमा पत्र देखें तो उसके अनुसार एजुकेशनल इंश्योरेंस पॉलिसी, इसमें क्या होता है कि जो पिता होता है वो अपने पुत्र के लिए इस तरीके का प्लान लेता है और ये प्लान उसे आगे पढ़ाई में मदद करती है। फिर आगे बात आती है दोहरा बंदोबस्ती जीवन बीमा पत्र, डबल एंडोमेंट लाइफ पॉलिसी। इसके अनुसार क्या होता है कि जो पॉलिसी जिस बीमाधारी ने ये पॉलिसी ले रखी है, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसकी मृत्यु के पश्चात उसके परिवार वालों को तय की गई रकम मिलेगी। लेकिन अगर वह पूरे जीवन काल या बीमा के ड्यूरेशन में जीवित रहता है तो उसे तय की गई जो बीमा की रकम है उससे डबल रकम मिलती है। फिर लास्ट जो है वो है विलंबित बंदोबस्ती जीवन बीमा पत्र। इसमें क्या होता है कि इसमें पहले ही अनुबंध में तय कर लिया जाता है कि वो जो अमाउंट है बीमा की रकम वो कब दी जाएगी। तो इसमें बीमा की रकम को उसके परिवार वालों को यानी बीमाधारी के परिवार वालों को देने में समय लगता है, चाहे उस बीमाधारी की मृत्यु पहले ही क्यों ना हो गई हो। जब तक वो टाइम पीरियड नहीं आएगा तब तक वो इंश्योरेंस कंपनी उसके फैमिली वालों को वो अमाउंट नहीं देगी। तो बच्चों इस तरीके से आपने जो है आजीवन बीमा पत्र और बंदोबस्ती बीमा पत्र को जाना। आइए हम देखते हैं अब जीवन बीमा अनुबंध के लक्षण अथवा विशेषताएं। इसमें पहला लक्षण या विशेषता आप देख रहे हैं, यह बीमाकर्ता एवं बीमादार के बीच एक लिखित अनुबंध होता है। फिर इसमें मानव जीवन में घटने योग्य घटनाओं का बीमा कराया जाता है। जीवन बीमा में बीमाकर्ता का प्रतिफल प्रीमियम होता है और बीमाधारी का जो प्रतिफल होता है वो भुगतान का वचन है। फिर अगली हम विशेषता देखेंगे तो वो कहती है कि बीमा प्रीमियम का भुगतान एक मुश्त या एक निश्चित समयावधि के अंतराल में किया जा सकता है। बीमा प्रीमियम का भुगतान न होने पर बीमा भंग हुआ माना जा सकता है और इस पर केवल बीमाकर्ता के ही हस्ताक्षर होंगे। जीवन बीमा के घटना के घटित होने या अवधि पूरा होने पर भुगतान अवश्य किया जाता है। जैसे कि मैंने अभी तक आपको ये सारी चीज़ें पहले ही डिटेल में बता दी हैं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है दो लोगों के बीच होता है, एक बीमा करता होगा और एक बीमाधारी होगा। फिर क्या मैंने बताया कि इस जीवन बीमा में मानव के जीवन में जो घटनाएँ हो रही हैं वो उस पे क्या रहता है, कॉन्सेंट्रेटेड रहता है और उसी पे बेस्ड रहता है।
इसमें जो बीमाधारी है उसको प्रीमियम देना पड़ता है और बीमा करता है उसको क्या देना पड़ता है, यदि बीमाधारी की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद बीमाधारी को क्या देना पड़ता है, बीमाधारी के परिवार के लोगों को उन्हें ब्याज के साथ साथ जिसे हम बोनस कहते हैं वो बीमा की रकम भी देनी पड़ती है। अब जो अनुबंध तैयार होता है उस अनुबंध में यह निश्चित रूप से लिखा जाता है कि घटना के घटित होने या बीमा के पूरा होने के बाद दोनों ही स्थितियों में क्या होगा, जो है बीमाधारी को बीमा की रकम का भुगतान किया जाएगा। और साथ ही साथ ये जो कॉन्ट्रैक्ट तैयार होता है, अनुबंध तैयार होता है, उसमें जो अंतिम हस्ताक्षर होते हैं वो बीमाकर्ता के हस्ताक्षर होते हैं। तो ये थी विशेषताएं। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जीवन बीमा की प्रक्रिया क्या है। सन 1956 में जो है इसका राष्ट्रीयकरण किया गया और भारतीय जीवन बीमा निगम को एकाधिकार प्राप्त हुआ इसका। बच्चों, उस समय भारतीय जीवन बीमा निगम ही एक ऐसी संस्था थी जो यह कार्य करती थी, लेकिन आज मैंने जैसे आपको लिस्ट शो की थी, ऐसे बहुत सारे इंश्योरेंस कंपनीज हैं जो इस फील्ड में आ गई हैं। तो अगर हम उसके प्रोसेस को जानें कि उसकी प्रक्रिया क्या है, कौन से स्टेप्स का पालन करते हुए ये बीमा कंपनियां किसी बीमाधारी का बीमा करती हैं, तो आइए हम उन स्टेप्स को देखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि पहला स्टेप लिख रहा है इसमें बीमा के लिए प्रस्ताव पत्र। अब इसमें क्या होगा बच्चों, जैसे कि फॉर्म भरना, कुल मिलाकर के एक फॉर्मेट में फॉर्म दिया जाता है, उस फॉर्म को फिल करना रहता है। उसमें नाम, पता, उसके साथ साथ सारी डिटेल जितनी इंक्लूडेड होती है सारी चीज़ें उसमें फिल करनी होती हैं, ठीक है। उसके बाद आयु का प्रमाण, प्रूफ ऑफ एज, इसमें आजकल आप देखते हैं कि आधार कार्ड भी दिया जाता है उसमें, क्योंकि आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन रहता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, स्वस्थ परीक्षा, फिजिकल फिटनेस। इसमें क्या किया जाता है, बहुत सारी बीमा कंपनीज जो क्या करती हैं कि अलग-अलग टेस्ट कराती हैं अलग-अलग बीमा के लिए। और अगर हम जीवन बीमा निगम, भारतीय जीवन बीमा निगम की बात करें तो इन्होंने भी अपने बीमा, जीवन बीमा के अंतर्गत जो फिटनेस टेस्ट रखे हैं वो टेस्ट वो भी कराते हैं। फिर बात आती है एजेंट की गोपनीय रिपोर्ट की। अब ये जो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है, क्योंकि एजेंट के थ्रू ही सारी कुछ चीज़ें होती हैं, तो एजेंट जब पूरे फॉर्म को फिल करवा लेता है, उनकी एज का सर्टिफिकेट, एज प्रूफ ले लेता है। एज प्रूफ के लिए वो क्या ले सकता है, आधार कार्ड भी ले सकता है जो अब चलता है, और पहले जन्म प्रमाण पत्र चलता था वो भी ले सकता था। और उसके बाद उनका स्वास्थ्य परीक्षा भी हो गया, फिटनेस टेस्ट भी हो गया उनका, फिजिकल फिटनेस टेस्ट। तो ये जो सारी जानकारी है वो क्या करता है, अपने हेड ऑफिस भेजता है। अगर हम भारतीय जीवन बीमा निगम की बात करें तो एजेंट क्या होगा, भारतीय जीवन बीमा निगम के हेड ऑफिस भेजेगा। अब वहाँ पे क्या होगा, वो पूरा प्रॉपर फाइल जो एक उस व्यक्ति की बनती है जो कि बीमा लेना चाहता है, वो पूरी प्रॉपर चेक होगी और उसमें ये तय किया जाएगा कि जिस तरीके का जीवन बीमा वो लेना चाह रहा है, क्या वो उसके योग्य है। अगर योग्य है तो वहाँ से रिपोर्ट आएगी कि आप इसको ये बीमा दे सकते हैं, और योग्य नहीं निकलता तो वहाँ से भी एक रिपोर्ट आती है कि नहीं, ये इस बीमा के योग्य नहीं है। तो इस वाले जो चौथे वाला जो फंक्शन है या कार्य है, उसमें ये एक्टिविटीज़ या ये क्रियाएं होती हैं। फिर बात आती है प्रस्ताव पत्र की स्वीकृति। अब मान लीजिए वहाँ से रिपोर्ट आ गई कि नहीं, आप इस व्यक्ति का बीमा कर सकते हैं, एजेंट को ये रिपोर्ट मिल गई, रिपोर्ट को सबमिट किया, वहाँ से आ, उनको उत्तर आ गया कि नहीं, आप इस व्यक्ति का क्या कर सकते हैं, बीमा करा सकते हैं। तब यहाँ आती है प्रस्ताव पत्र की स्वीकृति, मतलब कि इनका प्रस्ताव पत्र था जो भर के भेजा गया था वो स्वीकार हो गया। अब यहाँ पे वो एजेंट क्या करेगा कि प्रीमियम की पहली रकम को भरने के लिए कहेगा। इसके बाद आता है छठवां स्टेटमेंट। छठवां स्टेटमेंट स्टेटमेंट क्या होता है कि प्रथम किश्त का भुगतान एवं जोखिम का प्रारंभ। जैसे ही वो बीमाधारी अपने पहली किश्त पे करता है, कंपनी में पटाता है, वैसे ही जोखिम का प्रारंभ हो जाता है। अब ये जोखिम का प्रारंभ मतलब क्या मौत सिर पे मंडराने लगती है? क्या होता है जोखिम का प्रारंभ? जोखिम के प्रारंभ से मतलब ये है कि अब यदि उस व्यक्ति को कुछ होता है तो उस व्यक्ति के मृत्यु के पश्चात जो बीमा कंपनी है वो उसके जो परिवारजन हैं उनको फाइनेंशियली हेल्प करेगी according to the contract as per the policy. ठीक है, तो उस हिसाब से क्या होगा, यहाँ पर जोखिम की बात की जा रही है कि इस तरीके के जोखिम स्टार्ट हो जाएगा कि बीमा की पहली किश्त दी, अब जोखिम स्टार्ट हो गया कि अगर इस ड्यूरेशन में अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो कौन पैसा देगा, बीमा की कंपनी ही उस व्यक्ति के परिवार वालों को पैसा देगी। तो यहाँ इस प्रकार के जोखिम की चर्चा की गई है। फिर बात आती है बीमा पत्र का निर्गमन, इश्यू ऑफ इंश्योरेंस पॉलिसी। अब देखिए बच्चों कि सीधी सी बात है, कोई व्यक्ति पैसा तभी देता है जब उसके हाथ में कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट हो जिस पर वो विश्वास कर सके। तो विश्वास करने के लिए भी क्या होता है कि एक डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है। जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर कोई बिल भरते हैं, ठीक है, तो वहाँ से आप स्टेटमेंट लेते हैं या आपको बिल की कॉपी मिलती है। आप दुकानों में भी जाते हैं, कुछ खरीदते हैं तो वहाँ से भी आपको बिल मिलता है। तो ये बिल क्या है, आपके लिए एक प्रमाण पत्र हुआ। उसी तरीके से जब बीमाधारी कोई बीमा कराता है तब जो उसका कहते हैं प्रस्ताव पत्र जो है वो स्वीकृत हो गया, उसने पहला प्रीमियम दे दिया, जोखिम भी स्टार्ट हो गया, तो उसके बाद क्या होता है, उस इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से वो जो प्रस्ताव पत्र है सील साइन होकर के, प्रॉपर मुद्रांकन होकर के आती है और उसको वो कॉपी, ओरिजिनल कॉपी दे दी जाती है कि भाई आपके इंश्योरेंस के पेपर हैं, आप इसको अच्छे से रखिए, ये आपको इन फ्यूचर काम आएंगे। तो ये होते हैं जीवन बीमा की प्रक्रिया। बच्चों आजकल जो प्रोसेस है लगभग ऑनलाइन हो चुकी है, हालांकि मैनुअल वर्क भी चल रहा है, पेपर वर्क भी हो रहा है, लेकिन ये जो प्रोसेस होती है वो इतनी क्विक हो जाती है ऑनलाइन कि जो मैनुअल या पेपर वर्क में देरी होती है वो ऑनलाइन प्रोसेस में नहीं होती। तो आजकल का कह, मैं यही कहना चाह रही थी कि ये जो प्रोसेस है अभी भी चल रही है, लेकिन जितनी लंबी ये दिख रही है उतनी लंबी नहीं होती है, बहुत ही जल्दी जल्दी कर दी जाती है। जितनी जल्दी प्रस्ताव पत्र स्वीकार हो जाता है उतनी ही जल्दी उस व्यक्ति का बीमा हो जाता है और उसको वो बीमा पत्र दे भी दिया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से आपने जीवन बीमा को डिटेल में जाना है और समझा है। आइए अब हम देखते हैं कि अग्नि बीमा क्या होता है।